नमस्का बच्चो आज हम पाचली कप्षा के बढ़ाई करने जाए हैं देखें बच्चो यह जो पार्ट हम देख रहे हैं इस पार्ट का पहला जो भाग है यह हमने पहले ही देख लिया है मतलब पहचाल हमारी भाप्राम एक यह जो हमने पहले ही देख लिया है उस भाग में तुम्री क्या देखा है? जो स्वर्द और वेंजर है, इनके मिलाव से अक्षर बनते हैं है की देखें, स्वर्द और वेंजर इनके मिलाव से अक्षर बनते हैं और इन अक्षरों का सबूह शब्द भेलाता है लेकिन कैसा सम्मों अच्छों? अर्थपूर्ण समुल्ण। बरबर और इन अर्थपूर्ण शब्दों का अर्थपूर्ण समुल्ण। उसे हम वाक्य करते हैं, है कि नहीं? और इनी अर्थपूर्ण वाक्य से हम एक दूसरे में सम्मार करते हैं, है कि नहीं? यहां हमने पिछ बरत उस भाग में हमने स्वर और वेंचर इनके बारे में भी जनकरी लेए हैं साथ ही साथ स्वर जैसे की वे से शब्दों में आते ही हैं और स्वरों के बदले चिंडों का भी इस्तमाल किया जाता है यह भी हमने देख लिया हैं लेकिन पिछली तासित को मतलब पिछले भाग में हमने क्या किया है और आ ई ई उ और उ यही तब कौन कौन से चिंडों मतलब इनके कौन कौन से चिंडों है इसके अगाले में हमने जानकरी यही है इससे आगे जो हैं यहां हम आज की तासित को देखने वाले हैं देखते हैं बच्छों यह स्वर्ण वे स्कॉल है और इनकी चीम्दक किस तरिके से निखे जाते हैं और उनका इस्तमाल सब्दों में किस तरवन से गिया जाता है ठीक है? अब देखते हैं पिछली दासे काका उपने कोअ कोई कोई से रहते है? देखिए ए जो स्वर है वे कोड़ कोड़ से ओ आ ए पी बतर रहा है ए पू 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 ए पड़ी ओ अ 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 आ ए जो स्वर है इनका इस्तमाल हम पातों शब्तों में जैसे कि वैसा करते हैं साथ ही सार इनका इस्तमाल हम चिंदू में भी करते हैं अ अधिया किस तरह से इनका इस्तमाल हम करते हैं और यह जो है और हर एक बेंजर में में भी कोटा रहा है जैसे कि कर बेंजर ऐसा हम उसे हनल को बता है हनल में रिस्तमाल हम यह आदा है तो ए जो क है क जोड अ पराबर क मतलब हर एक वेंजर जो है क क क क क मतलब सभी वेंजरों में अ पैड़े से हम बूचू रहता है तभी बनों पूरा मुता है सब्लिया मुचो तो दो देए आव आ का चिनदा करम सा है क की सद्छ नसर इस टारम इचします मात आउवी जो कैसे है बनाना आप देखिए यहां क कञुछ निया है बनात आपखिए की व हुगा जो भू है इसका चीन्द ऐसा है दीर हो देखिए यहां तब पिछ्वे रांगे पहले गां नहीं डेख लेया है अब यहां से आफने देते हैं इसका चीन्द ऐसा है आई इसका चीन्द ऐसा पर उपाचिन्ण पैसा है मैं चो इस तरत है और उपाचिन्ण कैसा है तो दो में अनुस्वार और यहां पर क्या है विसर्गर इसका कैसा है चिन्ण इस तरत है ए और इस ताप इसन है अ ब्राब और ओ एक चीम नहें को हुआ ? पुरू। यहां इस तरिके से बिलिगा ज़ता है अब इसा मिला ज़ता है उसन्हों क्या करते है ? पुरू। इस चीम नो क्या करते है ? पुरू। समझ के बच्चु की सरह से इन चुमूं का इसमार किया जाना है अब देखते हैं हम यहां पर जो शब्दा दिये हुए है इनके बारे में देखिए पहना जो शब्दा है वहा है A-D तोसर है A-D A-D मतलब मराठी में तास यहां पर चित्र में निकला रहा है A-D A-D मतलब हमाजो पर है तो उसे इसमें जो अगल है वहा है A-D दास तो यहां पर किस तरह से ए जो A है यह क्या है? स्वर ही है इसका जैसे कि वैसा क्या है? इस्तमाल क्याना है दूसरा शब्दा है D दूसरा क्या है A-D A-D के निके नीचे बुक्ता है A-D दी जो है यहां पर देखिये यह जो A-D है A-D में यह जैसे क्या पर सांग स्वराय उपर है और D हत्लब यह जो चिंडर है यह कमसा है? दिर्ग इर्का है तो इस तरह से यह जो दर है यहार दर क्या है? वें जर्ड है आउर A जो दिर्ग इर्का है यह भी इसमें मिली है इसे कालगर A-R-E ऐसा हमें लिका है यहां शक्तर ऐसा हम लिखते है क्या? A-D-E एरी शक्तर अइसा लिखते हैं A-R-E ऐसा लिखते है क्या? बिबुक्वर नहीं तो यह पाफ आप एक पाफ में समझने जाए अब रावर देखें कौशा है अईरावर इस सब्द में भी यह जो ए है यह ए क्या हुआ है जैसे कि इसाल है रपो आप अ यह जो है आप एक चिंदब आता है अगर तो किस तरह है से चिंदब भी आये हैं और सब्सक्राव एक अक्षर भी यहां पुढ़ाए हुए है यहां अधामे रखें रख्यों अगला है यग्यो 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 यग्या है संयूंतो वेंजर हैं इसे कि मैंने पहले भाब में आपको बताया है श्रो त्रो ग्षो ग्यो यग्यो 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 ता आ यह स्वर ला हुआ है अईनग अईनग में भी आ यह जो है यह स्वर इस्तमाल जैसे के लिए से किया हुआ है अगला है तराजू ज़ को क्या हुआ है उ दूसरा उ यह ज़ को देखिये ज़ के साथ व आया हुआ है अगरा है विज्यापन होग है अगला है विज्वीत को अगला शम्ट है कघोल्षा है् उसे हम अम्राथन में कहें जा हीरा है है क्या कहते है विज्वीत को जाहीरा और लिए driven कहते हैं विध्यापर यहां पर दिया है दोभुन चिंदगी की ऐसा लिखा हुआ है अगला मेज कौन सा शब्द है अगला मेज देखें मेज इस मेज कौन सा अगला है चिंदग इसका इस वनका इसका देखें यहां इपर ए है किश् ए जो मेज है यहां ह дополн हम सा अइससे की मेज जिए क्या मेज एसा रिखा है कि नहीं इतला है इसके ए जो ए है इसका जिए रिखाहा हिए यहां पर हमने अइरावर अशा लिखा ही आइक किने नी। आपरावो और हमने एक हुद और झालन पर आपको सबस्तने होई ऐसा हम दे लिखा है क्या? बिल्कुर नहीं तो कई-कई जगों अपर के ज़स्मान है इन्हें जैसे के वैसे लिखे हैं कई-कई जगों पर हम इनके जो जिन्न देंदा इस्तमार करते हैं ठीक है यहाँ पर मेश की जगों पर मेश ऐसा लिखा है मेश मेश जड़ से करते हैं यहाँ पर पढ़ने के लिखे हैं इसे का मेश इसा लिखा है मेश समस्क्रेट हैं जो पीस तरुन से उच्छा लिखे हैं अगला वासा है बैग देखेंगे अगला शबत कौसा है बैग इसमें कौसा यहाँ बाग पढ़ने चुना है अगला रहा है अगला शबत करते हैं तो यहाँ पर आइसा लिखते हैं का बैग बैग ऐसा लिखते हैं का नहीं लिखते हैं हम क्या लिखते हैं बैग क्योंकि ए जो है इसके ही है हम इस मात्रा का प्रयोग करते हैं बरागर इसे कालर यहाँ पर बहए ऐसा लिखते हैं बैग सुआर और वेंजोरों का मिला करते हैं बताप हुन्हे लिखते हैं लागर हम शत्रा बना रहे हैं समझे अगला देखिए तो यह पर विखते हैं यह विखते हैं आके देखिए कमसा है ओड्नी ओड्नी में देखिए ओड्नी गोड़ी बिट लगाता क्या? मरी लाए या बच्चेया तगड़िया अपने सी नेपर जदुपट्टा लेधी है उसे ओड़ी कहा जाता है इसे जदुपट्टा भी कहा जाता है वह ओड़ी देखें विच्चा इस शब्द में ओ क्या है? वह क्या है? स्वाली उसका इस्तमाद यहां पर जदुपट्टा क्या हुआ है? अगला हेड़ और नी नो के साथ दिर्ग यह हाई भी है मतलब यह जो चिंदा है यहां पर यह जो चिंदा है यहां इसके लिए इस्तमाद क्या हुआ है? दिर्ग यह के लिए समझ रहे हैं यहां पर स्वर जैसे तेरे सार्य पोट है और यहां पर स्वर ही है लेकिन चिल्ब पर साथ आया गुना है चीपे बिच्छों अगला शक्ता कुंसार यह देखिए गाचोर कुंसार में गाचोर यहां बदेख गौ के सार्य जो आका इस नार्य पर यहां गाचोर पड़्ली बिच्छben में गूद्छ अगला है ओखली देखिए यहाँ पर चुत्रमें भी दिया हुआ है अगला दोस्तान में ओखली यहाँ पर देखिए बैच्छों कि कीस तरह से यह जो ओख है जैसे की वैसा स्वर आया हुआ है और ल में दिर गई दिर गई इसका चिन जोड दिया गया है अगला बहाँ है अगला अगला भाग हम अग्रिता सिगा को देखते हैं दन्यवाद